अलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू एवर्ग्रीन बुटीग और आज वीडियो में मैंने आपके लिए रेस्टॉक किया है गोटा वर्क सूट्स अलहम्दुलिला यह प्रीविएस वीडियो में सारे आउट आफ स्टॉक हो गए थे तो अभी किसी को भी और करना है तो प्लीज जल्दी से स्क्रीन शॉट्स लीजेगा यह टोटल अभी 12 पीसी है मेरे पास इंशाला मैं और लेके आती हूं आपके लिए डिफरिंट शेड्स में लेकिन इसमें होट पिंक कलर है उसकी बहुत डिमांड आ रही थी तो वो दो है मेरे पास डिफरिंट डिजाइन में तो अ पासिप नमर आपको सामने स्क्रीन पर ही शॉट जाएगा और यह वो शिफॉन स्टफ के उपर है शॉट शिफॉन दुपत्ट शिफॉन और बॉटम कुछ पीसीज में शेंटून है कुछ में साटन सल्क है क्योंकि इसमें कुछ शेड्स ऐसे हैं जिसमें शेंटून का कलर नहीं आ रहा है तो उसमें साटन सल्क है दोनों की कौईलिटी मैं आपको वीडियो में दिखा दूंगी तो आपको आइडिया हो जाएगा किस तरक है और मैं बता भी दूंगी किस सूट में आपको साटन सल्क मिलेगी और किसमें प्योशेंटून मिलेगी कि देखिए सबसे पहले मैं आपको यह गोल्डन शेट दिखा रहे हूं यह गोल्डन कलर है यह मस्टर्ड यलो भी कह सकते हैं उप्टन में एजिकली यह शेट चलेगा माई उप्टन के लिए अगर किसी को लेना है तो आप डिजाइन चेक कर ले है है भी गोटा वोग है इसके उपर शिफॉन स्टफ है यह देखिया यह फ्रेंट साइड में आपको शो करें यह फ्रेंट का डिजाइन है मस्टर्ड कलर है और साइड में यह स्लीव के उपर वर्क आ रहा है कि इसकी मैं आपको विर्थ बता देती हूं स्लीव सटाके कितनी विर्थ है यह प्रॉक्स 25 विर्थ है तो 50 साइज 50 है यह एसट इस 48 तक इजी लिए स्टेश्ट हो जाएगा और यह इसका दुपट्टा यह देखें फोर साइड वोग के साथ आपको दुपट्टा मिल रहा है गोटा वर्क है यह सब दुपट्टे के उपर भी इस तरह से बहुत इन है आज के लिए वाले गोटा वह बहुत देमांड हो रही है इसकी तो यह देखें यह दुपट्टा आ गया और अपने आपको प्योशिन टून बॉटम दिखा रहे हूं यह प्योशिन टून है सेम टून का बॉटम आ गया यह देखें कहीं ग्रीन कलर है यह आप इसका डिजाइन चेक कर लें यह रिस्टॉक हुआ है यह सेम डिजाइन मैं आपको प्रीवीज वीडियो में भी देखा चुकी हूं एक दो डिजाइन आपको से मिलर मल जाएंगे हैं यह दिखें इस तरह से यह फ्रेंट साइड के उपर वर्क है साइड में यह हैवी एमरोइड़ेट स्लीव है और बैक साइड के उपर इस तरह गोटा है यह शोर्ट का बैक साइड है तो यह मैंने आपको शोर्ट दिखा दिया यह साटन स्टफ में साटन स्टफ में इसका बॉटम का स्टफ है क्योंकि यह शेड ऐसा है यह डाइ होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है यह देखें फोर साइड इस पर गोटा वॉक आ रहा है दुपटे पर बीच में भी यह सब गोटा वॉक है काफी बड़े इसके दुपटे रहते हैं डाइमीटर किसी के डाइमीटर से भी जादा रहते हैं तो यह इस तरह इस पे वर्क आ गया अब आपको यह पिंक शेड दिखा रही हूं इसमें प्योशेंग टून में मिलेगी शेय बॉटम बस एक दो सूट ऐसे हैं वो शेड डाइ नहीं होते हैं तो वो आपको साटन संक या क्रेप में मिलेगा यह दावन का डिजाइन है इस तरह यह उपट तक यह डिजाइन आ रहा है निकलाइन के उपर इस तरह से सब वर्क है अब आप इसकी स्लीव्स देख लें यह साइड में इस तरह से स्लीव्स पर वर्क आ जाएगा और इसका दुपट्या भी फोर साइड बॉटर है और बीच में यह फ्लार्स लगें है गोटे के लीव्स टाइब यह दिखें पर पट्टे पर वर्क आ रहा है इस तरह बहुत फाइन वॉक हुआ वह सारी सूक्स पर मैं आपको बहुत करीब से दिखा रहे हूं यह आप चेक कर सकते हैं अब यह दिखें यह लाइट फ्रोजी शेड है यह प्रॉपर फ्रोजी ही कह सकते हैं क्योंकि अभी मैंने आपको काही ग्रीन दिखाया उसके सामने लाइट लग रहा है तो इसलिए लेकिन फ्रोजी ही है और यह इस तरह से वर्क है इसके उपर हेवी गोटा वोक है और यह साइड में इसकी स्लीव्स आ गई स्लीव्स पे भी वर्क है इसके दुपट्टे के भी फो साइड बॉडर आ रहा है यही वाली बेल बनी है जो आपको शर्ट पे मिल रही है यह तरह से दुपट्टे का वर्क हो गया और यह फ्लार्स में जो पेटल यूज हुए पत्ती एक वो पूरे दुपट्टे पे इस तरह से लगी है सारे दुपट्टो पे इसी तरह का वर्क है एक यह दो में कुछ डिफरेंट वर्क होगा वो मैं आपको शो कर ही रही हूँ तो यह देखें यह दुपट्टा हो गया सबी के बैक साइड पे यह है लीज है अगर किसी पे नहीं है तो वह मैं आपको शो कर दूँगी यह दिखें रैड कलर आ गया यह ब्राइट रैड कलर है यह इस तरह है इसकी मैं विर्क आपको वर्क की बता दूँ विर्ट सभी की 25 हो जाएगी 25 तक है बस इसमें यह वर्क जितना हुआ है यह 22 तक है लेकिन यह थोड़ा सा प्लेन स्टाफ आके 25-26 तक हो जाएगी आप अब इसका डिजाइन चेक कर लें यह जाल वर्क में है फ्रेंट साइट पे डिजाइन यह तरह का वर्क है और साइड में स्लीफ के उपर भी यह सब जाल वर्क ही है अब यह इसका दुपट्टा है वी दुपट्टा है यह बैक से से मैं आपको शो करें इस अब थ्रेट से हुआवा है यह दुपट्टे पर बॉडर आना है इस तरह और काफी लैंदी है दुपटे धाई मीटर तक है कुछ के और भी बड़े हैं और वेड़ भी अच्छी है शिपॉन स्टफ है कि इस तरह दुपट्टा है अब यह देखें यह कुछ मेहंदी का पॉडर होता है यह वह कलर है कि जुप राइब आर्च होता है यह वह कलर है यह देखें और फ्रेंट साइट के वोग कर डिजाइन चेक कर लें फुल जाल वोग है कि और साइड में ये स्लीव्स है कि हैवी स्लीव्स है सभी में बैक साइड पर ऐसे लीव्स लगी है एक एक और इसका दुपट्टा भी फॉर साइड बॉर्डर है बहुत खुबसुरा डिफरेंट कलर है एक डम दिखें इस तरह बॉर्डर आ जाएगा तो ये दुपट्टा हो गया यही रस्ट कलर है अब मैं आपको रस्ट कलर दिखा रही हूँ ये फ्रंट साइड के डिजाइन देख लिए आप हेवी जालवोक है हेवी एम्रोइडेट स्लीव्स है इसमें इसमें बैक साइड पर लीव्स नहीं है ये बैक साइड प्लेन है और ये दुपट्टा काफी हेवी दुपट्टा है इसका ये पुपट्टे पर बॉडर आ रहा है फोर सैड और रस्ट कलर है ये ही फोर सी ये जुपट्टा काफी है ये जाएड़ नहीं है ये खाज़ आता रहा है ये जाल आप जाएडे ये तार ये जालवा ये जावा इस तरह वर्क आ रहा है, साइड में ये स्लीव के उपपर वर्क है, ये दुपट्टा आ गया, ये दुपट्टे पे बॉर्डर आ गया, अब ये पर्पल कलर है, डाक पर्पल जामली शेड है, इस तरह से इस पर वर्क है, फ्रेंट साइड पर आपको ये जो जैसे शो हो रहा है, एक्जेक्टली उपड तक वही वर्क है, और ये इस लीफ्स पर वर्क आ जाएगा, इसके दुपट्टे पे ऐसे सिक्या के साथ पूरा जाल बनावा है और बीच में फ्लार्स लगे है, इस पर इस तरह वर्क है, बॉर्डर नहीं है, इस पर जाल वर्क आ रहा है दुपट्टे पे, अब ये दिखें, ये पिकॉप ग्रीन शेड आ गया, पिकॉप बिल्कुल जैसे मोर में वो शेड आता है, बिल्कुल वो है, और ये वाला कलर आपको जाई शेड टून में नहीं हो पाएगा, इसमें साटन सिल्क की बॉटम मिलेगी, क्योंकि इससे पहले प्रिविएस वीडियो में भी मैंने बहुत ट्राइ किया, तो मैंने फिर इसमें साटन सिल्क ही लगाया, और गर किसी को विदाउट बॉटम चाहिए, तो बता सकते हैं, वो लोग अपना बॉटम खुद रेडी करा सकते हैं, अपने चाइस के अकॉर्डिंग, उन्हें टूपीस कोरियर हो जाएगा, और टूपीस के प्राइज आप मुझते वाच्टसप पे पूछ सकते हैं, ये प्राइस बता रहे हूं आज के इन सूट्स के, ये बैक साइट पे भी है, और दुपट्टे पे ऐसे फोर साइड आएगा, बॉटर, ये इस तरह है, एक ये पिस्ता ग्रीन कलर है, ये फ्रैंड साइड के ऊपः वर्क आ रहे है, आप डिजाइन चेक कर ले, किस तरह का वर्क है, साइड में हैवी स्लीव को से आजाएगा, तरह दुपटे के फोर साइड आपको बॉर्डर मिलना है इस पर यह दुपटे का डिजाइन है इस तरह से दुपटा है पूरा डाय मीटर अप्रॉक्स दुपटा रहेगा फोर साइड बॉर्डर है शिफॉन स्टफ तो इजी लिए आप कैरी कर सकते हैं है वी नहीं है बिल्क कि अभिक यह प्रेंग में और डिजाइन है यह डिफरेंट डिजाइन है इडिखे इस तरह वर्डर है फुल-जाल वर्डर की है पर डिजाइन चेंज है साइड में हेवी एमडूएड स्लीव यह हैंड आइमड ही है सारा यह सब हाथ से हुआवा काम होता है और एक एक पीस में काफी दिन लग जाते हैं बने में क्योंकि ये सब मशीन वॉक नहीं है सब मैन्विली ये सब लेडीज करती है इस तरह से इसका दुपट्टा आ जाएगा तो ये आज का लास्ट सूट होगी अभी किसी को भी और करना है तो प्लीज जल्दी से स्क्रेंशॉट्स लें लिमिटेड स्टॉक है अभी और वाट्सअप नंबर आपको बेलकुल सामने शोग जाएगा प्राइस भी मेंशन रहेंगे फ्री शिपिंग है और इंडिया और कि को कोई भी फॉर्डे कोईरी करने तो वाट्सअप पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं और प्लीज मेरे चैनल एवर ग्रीन बूटीक नाजिया खान को लाइफ शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू फॉर वाचिंग एवर ग्रीन बूटीक टेक कियर अलाहफेज